हेलो एवरीवन, Aim IQ में आपका स्वागत है। आज है 10 अक्टूबर और 10 अक्टूबर से current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए देख लेते हैं आज के हमारे रिवीजन के क्वेश्चंस को। बोंगो सागर, बोंगो सागर एक नेवल एक्सरसाइज है जो अभी हाल ही में बंगाली खाड़ी में भारत और बांग्लादेश के बीच कंडक्ट की गई थी। श्रीपथ योजना को पश्चिम बंगाल सरकार ने शुरू किया है जो कि रूरल एरिया में ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा। कृतज्ञता एक पेंशन पोर्टल है जिसे लॉन्च किया है असम ने। कनकलता बरुआ एक जो शिप है इसे अभी हाल ही में कोलकाता में कमीशन किया गया है। जनजातीय उद्यमिता विकास कार्यक्रम को अर्जुन मुंडा जो हमारे जनजातीय मामलों के मंत्री हैं उनके द्वारा लॉन्च किया गया है। डिकार्बनाइजेशन के लिए भारत और नीदरलैंड ने एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। दिव्यांग योद्धा साइकिल रैली का शुभारंभ किया है हमारे खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा। श्रम सचिव के रूप में नियुक्त किए गए हैं अपूर्व चंद्रा को और विश्व अहिंसा दिवस मनाया गया था अभी हाल ही में 2 अक्टूबर को। चलते हैं आज के current Affairs के एमसीक्यू सॉल्व कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत किस देश के साथ मिलकर 2021 में सितवे बंदरगाह को चालू करेगा? तो भारत कलादान प्रोजेक्ट के तहत म्यांमार में सितवे पोर्ट बना रहा था, अब इसे 2021 में चालू करने की संभावना जताई गई है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है। यह पोर्ट भारत से सीधे म्यांमार को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा और इस पोर्ट का नाम है सितवे पोर्ट और यह म्यांमार में बनाया जा रहा है। बात म्यांमार की है तो म्यांमार की कैपिटल क्या है? नाइपीडो। यहाँ की जो करेंसी वो है बर्मिस कियात, वहाँ की जो प्रेसिडेंट है वो है बिन मिंट। बिन मिंट यहाँ के प्रेसिडेंट है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया गया? तो अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना दिवस मनाया है 8 अक्टूबर। 8 अक्टूबर को हर वर्ष भारतीय वायुसेना मनाया जाता है क्योंकि 8 अक्टूबर 1932 को भारतीय वायुसेना की स्थापना रॉयल भारतीय सेना की के नाम से की गई थी। इसी लिए हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है और यह अट्ठासीवां भारतीय सेना दिवस मनाया गया। भारतीय वायुसेना दिवस है, अट्ठासीवां भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। बात इंडियन एयरफोर्स की है तो इंडियन एयरफोर्स के जो चीफ हैं वह है आर के एस भदौरिया। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में वर्ल्ड कॉटन डे भी मनाया गया। हमने वर्ल्ड कॉटन डे को मनाया 7 अक्टूबर को। 7 अक्टूबर को वर्ल्ड कॉटन डे मनाया है और इसे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है। बात वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की है तो इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में, और इसके जो हेड हैं वह है Roberto Azevedo. Roberto Azevedo world trade organisation के हेड हैं।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अभी आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है एम राजेश्वर राव को। एम राजेश्वर राव को आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है। ये है एम राजेश्वर राव और इन्हें आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त कर दिया गया। आरबीआई में बेसिकली चार डिप्टी गवर्नर होते हैं, इनमें से एक है एम राजेश्वर राव। बात आरबीआई की है तो आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 को की गई थी। आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में और आरबीआई के जो शक्तिकांत दास जो आरबीआई के जो गवर्नर हैं वह आरबीआई के पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के द्वारा सिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? तो इस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है रूस के द्वारा। रूस ने आर्कटिक ओशियन में ट्रेस सिरकॉन नामक एक हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही। बात रूस की है तो रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। यहाँ की करेंसी है रशियन रूबल और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो है व्लादिमीर पुतिन, जो 2036 तक रशिया के प्रेसिडेंट के रूप में कार्य करेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई? तो क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई हाल ही में टोक्यो में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही। टोक्यो में क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई और इस बैठक में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पार्ट किया है। क्वाड देशों में बेसिकली चार देश आते हैं, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए और इंडिया। और यह क्वाड देशों की दूसरी बैठक थी जिसे जापान कैपिटल टोक्यो में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पूर्व सीबीआई निदेशक अश्विनी कुमार का निधन हो गया, वे किस राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं? तो अश्विनी कुमार है वह नागालैंड के राज्यपाल के रूप में कार्य कर चुके थे। इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है। ये थे अश्विनी कुमार और अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। यह सीबीआई के पूर्व निदेशक भी थे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो अभी हाल ही में डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की शुरुआत की है गुजरात में। गुजरात के सीएम ने उनके राज्य में डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की शुरुआत की है। गुजरात के सीएम हैं जिनका नाम है विजय रूपानी, उन्हीं के द्वारा उनके राज्य में इस डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की शुरुआत की गई। इस कार्यक्रम के तहत बेसिकली भारत नेट जो परियोजना है केंद्र सरकार की, उसी के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों को ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाएगी। बात गुजरात की है तो गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर और गांधीनगर ही गुजरात का पहला केरोसिन मुक्त जिला बना था। यहाँ के सीएम है विजय रूपानी और यहाँ के जो गवर्नर हैं वह है आचार्य देवव्रत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बाहुबली सीरीज के लेखक आनंद नीलकंठन ने के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? तो अभी बाहुबली सीरीज है जिसके जो लेखक इनका नाम है आनंद नीलकंठन, इन्हीं के द्वारा अभी पुस्तक लिखी गई है इसका नाम असुरा। इस पुस्तक का नाम है असुरा। इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है। इस पुस्तक का वैसे पूरा नाम है Asura the tale of the पुस्तक का नाम है Asura the tale of the story of Ravan and its peoples. इस पुस्तक का पूरा नाम है और इसे आनंद नीलकंठन के द्वारा लिखा गया है। इस पुस्तक का आप नाम दे सकते हैं, इसका नाम है the very extremely most naughty Asura tales for kids. इस पुस्तक को आनंद नीलकंठन के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने बापू द अनफॉरगेटेबल का विमोचन किया है? तो अभी एक पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम है द बापू द अनफॉरगेटेबल और इसे दिल्ली के मनीष सिसोदिया के द्वारा लॉन्च किया गया। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है। इस पुस्तक को मनीष सिसोदिया के द्वारा लॉन्च किया गया है, जो दिल्ली के डिप्टी सीएम है, इनका नाम मनीष सिसोदिया, उन्हीं के द्वारा इस पुस्तक को लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एसबीआई के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अभी एसबीआई के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है दिनेश कुमार खारा को। दिनेश कुमार खारा को सात अक्टूबर को एसबीआई के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। ये है दिनेश कुमार खारा और इन्हीं को एसबीआई के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त कर दिया गया। बात एसबीआई की है तो एसबीआई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1955 को। एसबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके जो नए चेयरमैन बने हुए हैं दिनेश कुमार खारा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी महिला आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो इस रैंकिंग में पहले स्थान पर रहा है ऑस्ट्रेलिया। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है। ऑस्ट्रेलिया इसमें पहले स्थान पर रहा है, इंग्लैंड दूसरे स्थान पर और भारत इसमें तीसरे स्थान पर रहा है। बात आईसीसी की है तो आईसीसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल काउंसिल फॉर क्रिकेट और इसका हेडक्वार्टर दुबई में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने इंडियन Bank के मीटरिंग प्रोग्राम एमएसएमई प्रेरणा को लॉन्च किया गया है? तो इस एमएसएमई प्रेरणा को लॉन्च किया गया है हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है। निर्मला सीतारमण ने इस एमएसएमई प्रेरणा को लॉन्च किया है जो कि उद्यमिता और कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया है। अप्रैल 2020 में जो इलाहाबाद Bank थी, अब उसका नाम बदलकर इंडियन Bank कर दिया गया है। बात इंडियन Bank की है तो इंडियन Bank का जो टैगलाइन है वो है your own bank, your own bank Indian bank की टैगलाइन। अब हम आज के current Affairs क्वेश्चन का रिवीजन करते हैं। एमएसएमई प्रेरणा को लॉन्च किया है हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने। सितवे पोर्ट भारत और म्यांमार के बीच एक पोर्ट है जो 2021 में चालू होने की संभावना जताई जा रही है। आठ अक्टूबर को मनाया है हमने भारतीय वायुसेना दिवस। एम राजेश्वर राव आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर के रूप में नियुक्त हुए हैं। क्वाड देशों की बैठक आयोजित की गई जापान की टोक्यो में। अश्विनी कुमार खारा हैं, अश्विनी कुमार जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, एसबीआई के पूर्व निदेशक और नागालैंड के राज्यपाल के रूप में कार्य कर चुके थे। डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम का शुरुआत किया है गुजरात ने। दिनेश कुमार खारा एसबीआई के नए चेयरमैन बने हैं। आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया पहले स्थान पर, इंग्लैंड दूसरे स्थान पर और भारत तीसरे स्थान पर रहा। बापू द अनफॉरगेटेबल बुक को लॉन्च किया है मनीष सिसोदिया ने। मनीष सिसोदिया ने बापू द अनफॉरगेटेबल बुक को लॉन्च किया है।
अब हम आपको पिछले वीडियो क्वेश्चन का आंसर बताते हैं। हाल ही में बंगाल पीएलएस ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो बंगाल पीएलएस के ब्रांड एम्बेसडर बने थे सौरभ गांगुली। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है। आज के लिए आपको क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एसबीआई के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसी के साथ आज का हमारा Current Affairs का वीडियो कंप्लीट होता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.